जय हिंद भाई लोग, क्या हालचाल। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों Worldcup 2023 के 25वें मुकाबले के बारे में, जिसमें एक तरफ हमको डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड दिखने वाली है, वहीं दूसरी ओर श्रीलंका की टीम नजर आने वाली है। दोनों ही टीमों ने इस worldcup में उतने खास अपने खेल का प्रदर्शन बिल्कुल भी नहीं दिया है दोस्तों, और दोनों ही टीमें दोस्तों आज का मैच जीतकर Worldcup 2023 में अपने स्थान में सुधार करना चाहेगी। इसके पहले दोस्तों हम पिछले मैच के प्रेडिक्शन की बात करते हैं। हमने दोस्तों टॉस का परफेक्ट प्रेडिक्शन लगाया था। वहीं ट्रंप प्लेयर थे दोस्तों हमारे ग्लेन मैक्सवेल, जिन्होंने शानदार पारी खेलते हुए हमें नजर आए थे। वहीं हमने ऑस्ट्रेलिया के विन का भी बताया था दोस्तों, जो कि 100% हमारा प्रेडिक्शन पिछले मैच में एकदम सक्सेसफुल रहा। उसी सीरीज को हम आज के मैच में भी बढ़ाने वाले हैं दोस्तों। आज के वीडियो में दोस्तों बहुत ही खास होने वाला है। हम फैंटेसी टिप्स के साथ सभी प्लेयर्स के बैटल और स्टेट्स के बारे में बहुत ही अच्छे से जानकारी देने वाले हैं दोस्तों, और इस मैदान पे कौन से प्लेयर चमकते हैं जानेंगे दोस्तों पूरी डिटेल के साथ इस छोटी सी वीडियो में। Let's go. तो दोस्तों वीडियो को जरा भी स्किप ना करें, नहीं तो आप ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारियां पीछे छोड़ जाएंगे जो कि आज के मैच के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। बिना देर किए दोस्तों सीधा मुद्दे पर आते हैं, let's go. अगर हम मैच प्रीव्यू की बात करें तो यह Worldcup 2023 का 25वां मैच श्रीलंका और इंग्लैंड के बीच m chinnaswamy stadium Bengaluru में खेला जाना है, जो कि भारतीय समय अनुसार दोपहर 2 बजे स्टार्ट होगा। अगर हम इस वेन्यू के रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल यहाँ 38 मैच खेले गए हैं। पहली बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 14 और दूसरी बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 20 मैच अपने नाम किए हैं। फर्स्ट इनिंग का औसत स्कोर 232 रन का रहा है, वहीं सेकंड इनिंग का औसत स्कोर 215 रन का रहा है। हाईएस्ट रन दोस्तों इस मैदान पे 383 रन बन चुके हैं। वहीं लोवेस्ट रन की बात करें तो 114 रन का रहा है। अगर हम हाईएस्ट चेस की बात करें दोस्तों तो यहाँ 329 रन का चेस किया जा चुका है। वहीं लोवेस्ट डिफेंड की बात करें तो 166 रन का रहा है। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं pitch report के बारे में। बेंगलुरु chinnaswamy का ये बेहतरीन मैदान जो कि बैटिंग के लिए बहुत ही सूटेबल होने वाला है, क्योंकि अगर कहा जा सकता है दोस्तों कि यहाँ की बाउंड्री थोड़ी छोटी नजर आती है, तो बल्लेबाज दोस्तों आज के मैच में काफी हवाई फायर करते हुए दिख सकते हैं और आज का मैच काफी हाई स्कोरिंग होने वाला है। अगर हम इस वेन्यू के दोनों ही टीमों के रिकॉर्ड की बात करें तो दोनों ही टीमों ने यहाँ पहले कोई मैच नहीं खेला है। अगर हम इस वेन्यू के रिकॉर्ड की बात करें तो पिछले 5 मुकाबलों में से 3 मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, वहीं बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 2 मुकाबले अपने नाम किए हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों इस वेन्यू में बने पिछले कुछ मैचों के स्कोर के बारे में जानते हैं दोस्तों, जिससे हमें एक अंदाजा लगेगा दोस्तों कि आज के मैच में हमें कितने रन का स्कोर देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों हम अगर पिछले मैच की बात करें जो कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच 20 अक्टूबर को खेला गया था, उस मैच में दोस्तों पहले ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाजी करने आती है और 367 रन का विशाल स्कोर खड़ा करती है। जवाब में आई पाकिस्तान की टीम 305 रन पर ही सिमट जाती है और यह मैच ऑस्ट्रेलिया के नाम हो जाता है। उसके जस्ट पहले मैच की बात करें दोस्तों तो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 506 रन बनाए थे, जवाब में उतरी टीम 183 रन पर ऑल आउट हो गई। उसके जस्ट पहले मैच में दो रन बने थे। जवाब में उतरी टीम 175 रन ही बना पाई। तो कहा जा सकता है दोस्तों कि यहाँ कोई भी टीम अगर टॉस जीतती है तो पहले बल्लेबाजी करने का ही फैसला करने वाली है। अगर हम पिछले कुछ मैचों के विकेट पैटर्न की बात करें तो पिछले पांच मैचों में पेसर्स के नाम है 48 विकेट, फर्स्ट इनिंग में 28 और सेकंड इनिंग में 20 wicket. Right arm fast bowler के नाम है बयालीस, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के नाम है छह विकेट। वहीं अगर स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स ने इस मैदान में 22 विकेट चटकाए हैं। फर्स्ट इनिंग में सात विकेट, सेकंड इनिंग में पंद्रह विकेट। ऑफ ब्रेक बॉलर के नाम है पांच विकेट, लेग ब्रेक बॉलर छह विकेट, चाइना मैन बॉलर के नाम एक भी विकेट नहीं है। वही ऑर्थोडॉक्स बॉलर ने यहाँ ग्यारह विकेट हासिल किए हैं। अगर हम पिछले मैच की बात करें दोस्तों, जो कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का था, उस मैच में पेसर्स ने चौदह विकेट निकाले थे और वही स्पिनर्स ने पांच विकेट निकाले थे। तो कहा जा सकता है दोस्तों कि यह पिच पेसर्स के लिए काफी अच्छी हो सकती है। नेक्स्ट टीम के डिटेल की बात करें तो इंग्लैंड टीम के हेड कोच है मैथ्यू मॉट, कप्तान है जॉस बटलर, टाइटल एक बार जीता है। पिछले विश्व कप 2019 की विजेता टीम इंग्लैंड ही रही थी। वहीं अगर श्रीलंका की बात करें तो हेड कोच है क्रिस सिल्वरवुड, कप्तान है दसुन शनाका। पर दोस्तों इस मैच में हमें कप्तानी करते हुए कुशल मेंडिस दिखने वाले हैं। टाइटल एक बार अपने नाम किया है। अगर बेस्ट फिनिश की बात करें तो उन्नीस सौ छियानवे विश्व कप में श्रीलंका टीम ने यह खिताब अपने नाम किया था। नेक्स्ट अगर हम pitch report की बात करें तो बेंगलुरु chinnaswamy stadium बहुत ही शानदार और खूबसूरत नज़ारों से भरा हुआ है दोस्तों। अगर हम इस पिच की बात करें तो यहाँ की पिच काफ़ी फ्लैट नजर आती है और हम कह सकते हैं दोस्तों कि यहाँ की बाउंड्री भी काफ़ी छोटी नजर आती है। अगर हम इस मैदान के डायमेंशन की बात करें तो स्ट्रेट बाउंड्री बहत्तर मीटर, वहीं स्क्वायर बाउंड्री की ओर देखें तो सड़सठ मीटर और तिरसठ मीटर नजर आती है। तो यह वेन्यू दोस्तों काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच देने के लिए जाना जाता है और दोस्तों आज का मैच के लिए भी अंदाजा लगा सकते हैं कि यह मैच काफ़ी हाई स्कोरिंग जाने वाला है। अगर हम इस मैदान के व्यू की बात करें तो बहुत ही सुंदर और लाजवाब मैदानों में से एक माना जाता है। अगर हम इस मैदान के ड्रोन व्यू की बात करें तो बहुत ही शानदार और खूबसूरत नज़ारों से भरा यह मैदान भारत के बहुत ही बेहतरीन मैदानों में से एक माना जाता है। नेक्स्ट अगर हम वेदर रिपोर्ट की बात करें तो आज के मैच में बारिश की कोई भी संभावना नहीं है और आज का मैच पूरा होगा और सभी फैंस पूरी तरह से आनंद उठाने वाले हैं। अगर हम टीम न्यूज़ की बात करें तो इंग्लैंड के लिए सबसे बुरी खबर यह है कि रीसी टोपले रूल्ड आउट हो चुके हैं और ब्राइडन चार्ल्स उनकी जगह ले लिए हैं। वहीं अगर श्रीलंका टीम की बात करें तो उनके कप्तान दसुन सनाका रूल्ड आउट हो चुके हैं। अब वो तीन हफ्ते के लिए मैच नहीं खेल पाएंगे, जिनकी जगह करुणा रत्ने को लिया गया है। वहीं अगर पथिराना की बात करें तो वो भी रूल्ड आउट हो चुके हैं और उनकी जगह मैथ्यूज ने ले लिया है। तो दोस्तों दोनों ही टीमों को काफी तगड़ा झटका लगा है। नेक्स्ट अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो दोनों ही टीमों के बीच कुल अठहत्तर ओडीआई मैच खेले गए हैं, जिसमें इंग्लैंड ने अड़तीस और श्रीलंका ने छत्तीस मैच जीते हैं। चार मैच नो रिजल्ट रहे हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये दोनों ही टीमें काफी क्लोज नजर आती है और काफी कांटे की टक्कर इन दोनों ही टीमों के बीच देखने को मिलती है। अगर हम पिछले दो तीन सालों में बात करें तो कुल इन दोनों ही टीमों के बीच पांच मैच खेले गए हैं। दो मैच इंग्लैंड ने और दो ही मैच श्रीलंका ने भी अपने नाम किए हैं। एक मैच नो रिजल्ट रहा है। नेक्स्ट अगर हम दोनों ही टीमों के रिसेंट फॉर्म की बात करें तो worldcup में दोस्तों इंग्लैंड की टीम ने अपने चार मैचों में से एक मैच जीते हैं और तीन हारती हुई नजर आई है। वहीं अगर श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका ने भी अपने चार मैचों में से एक मैच जीते हैं और तीन मैच हारती हुई नजर आई है।
दोनों ही टीमें दोस्तों आज के मैच में पुरजोर कोशिश करने वाली है और आज का मैच जीतकर पॉइंट टेबल में अपना स्थान बेहतर करने की कोशिश करने वाली है। नेक्स्ट अगर हम दोनों ही टीमों के प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इंग्लैंड के लिए डेविड मलान और जॉनी बेयरस्टो हमें पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन की पोजीशन पे Joe Root, Ben Stokes, Jos Buttler, Moeen Ali, Harry Brook, David Willey, Chris Woakes, Adil Rashid और मार्क वुड प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं अगर बेंच प्लेयर की बात करें तो Liam Livingstone, Brydon Carse, Sam Curran और गस एटकिंसन हमें बेंच पे नजर आएंगे। वहीं अगर श्रीलंका टीम की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो कुशल परेरा और पथुम निशंका हमें पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन की पोजीशन पर कुशल मेंडिस, सदीरा समरा विक्रमा, चरिता श्रीलंका, धनंजय डी सिल्वा, चमिका करुणारत्ने, वेलालगे, कशुन रजिता, महेश तीक्षणा और दिलशान मधुशंका हमें प्लेइंग इलेवन में नजर आने वाले हैं। वहीं अगर बेंच प्लेयर की बात करें तो एंजेलो मैथ्यूज, लहिरू कुमारा, दिमुथ करुणारत्ने, दुशान हेमंता और दसुन सनाका हमें बेंच पे नजर आने वाले हैं। अगर हम प्लेयर्स के स्टेट्स की बात करें दोस्तों तो डेविड मलान की बात करते हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है पचहत्तर का, सेकंड इनिंग में छियालीस का। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछले दो मैचों में उतने खास फॉर्म में नहीं दिखे हैं, पर दोस्तों बहुत ही शानदार खिलाड़ी है। एक शतक 140 रन का बेहतरीन स्कोर इनके बल्ले से निकल चुका है और बेंगलुरु की पिच दोस्तों बैट्समैन के लिए काफी अच्छी होती है। तो लेट्स सी दोस्तों आज के मैच में डेविड मलान कैसा खेलते हैं। नेक्स्ट है जॉनी बेयरस्टो। श्रीलंका के खिलाफ 12 मैच में 23 की औसत से एक सौ इक्यासी रन बनाया है। फर्स्ट इनिंग में 24 का औसत है, सेकंड इनिंग में 22 का। अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो बेयरस्टो की फॉर्म बहुत ही खराब नजर आई है। पिछले पांच मैचों में केवल एक ही अर्धशतक इनके बल्ले से निकले हैं। ये worldcup इनके लिए काफी खराब फॉर्म लेकर आया है, पर बहुत ही शानदार खिलाड़ी दोस्तों। एंड लेट्स सी आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है जो रूट। श्रीलंका के खिलाफ 28 मैचों में पैंसठ की औसत से ग्यारह सौ पचहत्तर रन बनाया है, जिसमें दो शतक और नौ अर्धशतक शामिल है और इस दौरान उन्होंने एक विकेट भी लिए हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है चौंसठ का, सेकंड इनिंग में छियासठ का। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो उतने खास टच में नजर नहीं आया है, पर बेहतरीन खिलाड़ी है दोस्तों और हमें पिछले कुछ मैचों से बॉलिंग करते हुए भी नजर आया है, तो इस नजरिए से और भी खास हो सकते हैं। नेक्स्ट है बेन स्टोक्स। श्रीलंका के खिलाफ नौ मैचों में पचपन की औसत से दो सौ इक्कीस रन बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग का औसत है दस का, सेकंड इनिंग का सौ का। देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही बेहतरीन सेकंड इनिंग में बहुत ही शानदार खेलते हुए नजर आते हैं। पिछले मैच में दोस्तों पांच रन बनाकर जल्द ही आउट हो गए थे, पर बहुत ही शानदार खिलाड़ी है। एंड लेट्स सी दोस्तों आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है जॉस बटलर। श्रीलंका के खिलाफ पच्चीस मैचों में इकचालीस की औसत से पाँच सौ चौहत्तर रन बनाए हैं, जिसमें एक शतक और तीन अर्धशतक भी शामिल है। इस दौरान उन्होंने बाईस कैच और तीन स्टंपिंग भी किए हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है चौंतीस का, सेकंड इनिंग में छियालीस का। अगर इनके रिसेंट फॉर्म की बात करें दोस्तों तो यह काफी नीचे बल्लेबाजी करते हुए नजर आते हैं। उस अंदाजे से देखा जाए दोस्तों तो तिरालीस और छत्तीस जैसे बेहतरीन स्कोर इनके फिनिशिंग का एक अंश मात्र हो सकते हैं, पर ये बहुत बेहतरीन खिलाड़ी है दोस्तों। अगर इंग्लैंड की टीम का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो जॉस बटलर बहुत ही वैल्यूबल होने वाले हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मोइन अली। श्रीलंका के खिलाफ बीस मैचों में तीन सौ 40 रन और 12 विकेट हासिल किए हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है नौ का, सेकंड इनिंग में तीस का। फर्स्ट इनिंग में तेरह मैच में नौ विकेट, सेकंड इनिंग में चार मैच में तीन विकेट। रिसेंट फॉर्म बहुत ही खराब नजर आया है। हालांकि बल्ले से ज्यादा ये बॉलिंग में कारगर हो सकते हैं। अगर दोस्तों एक बॉलर के रूप में इनको अपनी टीम में ले रहे हैं तो आज के मैच में दोस्तों बॉलर्स के रूप में और भी बेहतर ऑप्शन आपको मिल सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें हैरी ब्रुक, रिसेंट फॉर्म की बात करें तो रिसेंट फॉर्म उतना खास नजर नहीं आया है, पर अच्छे खासे साउंड प्लेयर है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन पारियां खेले हैं। पिछले कुछ मैचों से काफी अच्छे टच में भी नजर आए हैं। एंड let's see दोस्तों हैरी ब्रुक आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है डेविड विली, आठ मैचों में 19 विकेट हासिल किए हैं। फर्स्ट इनिंग में सात मैच में 15 विकेट, वहीं सेकंड इनिंग में एक मैच में चार विकेट। श्रीलंका के खिलाफ खेलना काफी पसंद करते हैं दोस्तों। पिछले मैच में हालांकि विकेट लेस नजर आए थे, पर बहुत ही शानदार बॉलर है और लोअर ऑर्डर में काफी अच्छी बल्लेबाजी भी करके देते हैं, तो ये प्लेयर दोस्तों काफी खास हो सकते हैं। नेक्स्ट है क्रिस वोक्स, 19 मैचों में 231 रन और 30 विकेट भी हासिल किए हैं। फर्स्ट इनिंग में 14 मैच में 26 विकेट, सेकंड इनिंग में 5 मैच में 4 विकेट, चार बार विकेट लेस भी नजर आए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो बॉलिंग से उतना खास नजर नहीं आया है। पिछले कुछ मैचों से इनका फॉर्म उतना खास नजर नहीं आया है, पर इंग्लैंड अगर पहली बॉलिंग करती है तो खास होने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बात करें आदिल रशीद, तेरह मैचों में पंद्रह विकेट ले चुके हैं, चौबीस रन भी बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग में ग्यारह मैच में तेरह विकेट, सेकंड इनिंग में दो मैच में दो विकेट, पांच बार विकेट लेस भी नजर आए हैं। पिछले कुछ मैचों से देखा जा सकता है दोस्तों बहुत ही बेहतरीन विकेट लेते हुए नजर आए हैं। इनका रिसेंट फॉर्म देखें, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, ऐसे इनके रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं। बहुत ही शानदार खिलाड़ी है। एंड let's see दोस्तों आज के मैच में कैसा खेलते हैं। नेक्स्ट है मार्क वुड, श्रीलंका के खिलाफ चार मैचों में तीन विकेट, फर्स्ट इनिंग में चार मैचों में तीन विकेट। अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछले मैच में विकेट लेस जरूर नजर आए थे, पर बहुत ही शानदार और तेज तर्रार बॉलर है। अगर इंग्लैंड फर्स्ट बॉलिंग करती है तो आप इनको वाइस कैप्टन भी चुन सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बेंच प्लेयर की बात करें तो बार्डन चार्ल्स और गस एटकिंसन, आप इनके भी रिकॉर्ड्स पर एक नजर जरूर डाल सकते हैं। नेक्स्ट लियाम लिविंगस्टन और सैम करन, इनके स्टेट्स पर भी आप एक नजर जरूर डाल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम ओवर्स की डिटेल की बात करें तो स्टार्टिंग ओवर क्रिस वोक्स और डेविड विली करते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट चेंज के रूप में हमें मोइन अली दिख सकते हैं। वहीं डेथ ओवर की बात करें तो डेविड विली, मार्क वुड और क्रिस वोक्स हमें नजर आने वाले हैं। अगर श्रीलंका प्लेयर्स के स्टेट्स की बात करें तो कुशल परेरा इंग्लैंड के खिलाफ 19 मैचों में 19 की औसत से तीन सौ चौंतीस रन बनाए हैं, दो अर्धशतक शामिल है। अगर पिछले कुछ मैचों से देखें दोस्तों तो उतने खास फॉर्म में नजर नहीं आया है। हालांकि दोस्तों अठहत्तर रन की पारी इनकी काफी अच्छी नजर आई थी, पर दोस्तों इनका फॉर्म बहुत ही खराब दिखा है। एंड let's see आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है पथुम निशंका, तीन मैचों में सोलह रन बनाए हैं, फर्स्ट इनिंग में पाँच पाँच छह, फर्स्ट इनिंग का औसत है इनका छब्बीस का, सेकंड इनिंग में संतावन का। अगर निशंका की बात करें दोस्तों तो इनकी पिछली तीन पारियों पर एक नजर जरूर डाल सकते हैं दोस्तों, चौवन, इकसठ और इक्यावन, तीन पारियों में लगातार तीन अर्धशतक इनके बल्ले से निकले हैं। सेकंड बल्लेबाजी करते हुए बहुत ही खास हो जाते हैं। एंड let's see दोस्तों आज के मैच में कैसा खेलते हैं।
नेक्स्ट है कुशल मेंडिस। इंग्लैंड के खिलाफ नौ मैचों में इकतीस की औसत से दो सौ छिहत्तर रन बनाए हैं। तीन अर्धशतक शामिल हैं, तीन कैच और चार स्टंपिंग भी किए हैं। फ़र्स्ट इनिंग में इनका औसत है बत्तीस का, सेकंड इनिंग में बाईस का। अगर फ़र्स्ट इनिंग में ये बैटिंग करते हैं तो इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करने की कोशिश करें। worldcup में इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, हालाँकि पिछला दो मैच उतना खास नहीं रहा है, पर काफ़ी अच्छे टच में नजर आए हैं। एंड लेट्स सी दोस्तों आज के मैच में कैसा खेलते हैं। नेक्स्ट है सदीरा समरा विक्रमा। इंग्लैंड के खिलाफ तीन मैचों में नब्बे रन बनाए हैं, फ़र्स्ट इनिंग पैंतीस, एक, चौवन। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो इनके बल्ले से काफ़ी अच्छी पारियां हमें देखने को मिली है, काफ़ी अच्छे टेक्निकल साउंड बल्लेबाज है दोस्तों। एंड लेट्स सी आज के मैच में कैसा खेलते हैं। नेक्स्ट है चरित असलंका। इंग्लैंड के खिलाफ दो मैचों में तीन रन, फ़र्स्ट इनिंग में तीन ज़ीरो। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछले मैच में जरूर चौवालीस रन की पारी खेले थे, पर दोस्तों इनका भी फॉर्म काफ़ी ऊपर नीचे रहा है। एंड लेट्स सी आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है धनंजय डी सिल्वा। इंग्लैंड के खिलाफ आठ मैचों में एक सौ निन्यानवे रन, एक अर्धशतक और पांच विकेट भी शामिल है। अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो डिसिल्वा का फॉर्म worldcup में काफी खराब नजर आया है। गेंदबाजी में तो एक भी विकेट हासिल नहीं किए हैं, वहीं बल्लेबाजी से कुछ 30 रन और 25 रन जैसे अच्छी पारियां देखने को जरूर मिली है, पर दोस्तों उतना ज्यादा वैल्यू नहीं दे पाए हैं। एंड लेट्स सी आज के मैच में एक ऐसा खेलते हैं। नेक्स्ट है चमिका करुणारत्ने। इंग्लैंड के खिलाफ तीन मैचों में इक्यावन रन और दो विकेट भी हासिल किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछला मैच भी इनका विकेटलेस ही नजर आया है। हालांकि लोअर ऑर्डर में अच्छी खासी बल्लेबाजी भी दे सकते हैं, तो बैटिंग और बॉलिंग से वैल्यू दे सकते हैं। नेक्स्ट है दुनित वेलालगे। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो रिसेंट फॉर्म इनका भी उतना खास नजर नहीं आया है। पिछले मैच में एक विकेट जरूर हासिल किए थे, पर दोस्तों ये उतने खास टच में नजर नहीं आया है। देखते हैं दोस्तों आज का मैच ये कैसा खेलते हैं। नेक्स्ट है कसून रजीता। इंग्लैंड के खिलाफ दो मैच में एक विकेट। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछले मैच में बहुत ही शानदार चार विकेट लेते हुए नजर आए थे। बहुत ही शानदार बॉलर है। अगर श्रीलंका पहले गेंदबाजी करती है तो काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। नेक्स्ट है महेश तीक्षणा। बहुत ही शानदार खिलाड़ी दोस्तों। ये बॉलर ऐसे है दोस्तों कि हमें पावर प्ले और डेथ ओवर दोनों में ही नजर आने वाले हैं। श्रीलंका की पहले गेंदबाजी में काफी कारगर साबित हो सकते हैं। नेक्स्ट है दिलशान मधुशंका। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो इन्होंने अपने लास्ट मैच में चार विकेट जरूर निकाले थे और भी इनके फॉर्म देख सकते हैं दोस्तों, तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट। बहुत ही शानदार बॉलर है और बहुत ही अच्छे लय में भी नजर आते हैं। तो दोस्तों आज के मैच में मधुशंका खास खिलाड़ी होने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बेंच प्लेयर की बात करें तो एंजिलो मैथ्यूज, दिमुथ करुणारत्ने, लहरू कुमारा, दसुन शनाका, आप इनके भी दोस्तों स्टेट्स पर एक नज़र जरूर डाल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बॉलर्स के यूज की बात करें तो मधुशंका और रजीता हमें पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। वहीं तीक्षणा भी हमें पावर प्ले में नजर आ सकते हैं। वहीं अगर डेथ ओवर की बात करें तो रजीता, करुणारत्ने और मधुशंका हमें नजर आने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम प्लेयर्स के बैटल की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले डेविड मलान की बात करते हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर के सामने तेरह इनिंग में चार बार अपना विकेट दे चुके हैं। वहीं ऑर्थोडॉक्स बॉलर के सामने दस इनिंग में तीन बार विकेट दे चुके हैं। सामने होंगे वेलालगे। एंड लेट्स सी दोस्तों ये बैटल हमें कैसे देखने को मिलती है। नेक्स्ट है Jonny Bairstow. Left arm medium bowler के सामने काफी कठिनाई में नजर आते हैं।
45 इनिंग में 16 बार अपना विकेट दे चुके हैं। नेक्स्ट है जो रूट, डिसिल्वा ने चार इनिंग में एक बार, वहीं एंजेलो मैथ्यूज ने पंद्रह इनिंग में इनको तीन बार आउट किया है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर इकसठ इनिंग में सत्रह बार इनका विकेट ले चुके हैं। वेलालगे इनको काफी तंग कर सकते हैं। एंड let's see दोस्तों ये बैटल कैसे होने वाली है। नेक्स्ट है Ben Stokes, left arm medium के सामने चालीस गेंद में पंद्रह बार अपना विकेट दे चुके हैं। नेक्स्ट जॉस बटलर, इनका बैटल दोस्तों लेग ब्रेक बॉलर के सामने काफी अच्छा देखने को मिलता है। अड़तीस इनिंग में दस बार अपना विकेट दे चुके हैं। वही चाइना मैन बॉलर ने आठ इनिंग में तीन बार इनका विकेट लिया है। नेक्स्ट मोइन अली, डिसिल्वा के साथ इनका बैटल बहुत ही शानदार नजर आता है दोस्तों। चार इनिंग में तीन बार इनका विकेट ले चुके हैं। वहीं सत्रह गेंदों में पच्चीस रन की पारी मोइन अली ने खेली है। तो ये बैटल दोस्तों काफी शानदार होने वाले हैं। वहीं अगर ऑफ ब्रेक बॉलर की बात करें तो सैंतीस इनिंग में पंद्रह बार अपना विकेट दे चुके हैं। सामने होंगे तीक्षणा जो इनको काफी अच्छा तंग कर सकते हैं। लेग ब्रेक बॉलर ने भी तीस इनिंग में दस बार इनका विकेट लेते हुए नजर आए हैं। Next Liam Livingstone, David Willey, इनके बैटल उतने खास नजर नहीं आते हैं। Next Pathum Nissanka, Sam Curran ने दो इनिंग में एक बार, वोक्स ने तीन इनिंग में एक बार, आदिल रशीद ने एक इनिंग में एक बार, वहीं विली ने तीन इनिंग में एक बार इनका विकेट लिया है। वहीं लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर ने सोलह इनिंग में पांच बार इनका विकेट ले चुके हैं। नेक्स्ट कुशल परेरा, आदिल रशीद के सामने इनका बैटल काफी अच्छा नजर आता है। चार इनिंग में तीन बार विकेट ले चुके हैं। वहीं डेविड विली ने भी नौ इनिंग में तीन बार इनका विकेट लिया है। ऑफ ब्रेक बॉलर इनको काफी तंग करते हैं। इक्यावन इनिंग में सोलह बार विकेट दे चुके हैं। वहीं left arm medium pace bowler छप्पन इनिंग में इक्कीस बार इनका विकेट ले चुके हैं। नेक्स्ट है कुशल मेंडिस। कुशल मेंडिस का बैटल दोस्तों आदिल रशीद के साथ काफी अच्छा नजर आता है। आठ इनिंग में चार बार इनका विकेट ले चुके हैं। वहीं लेग ब्रेक बॉलर सैंतीस इनिंग में चौदह बार इनका विकेट ले चुके हैं। सामने होंगे आदिल रशीद, तो ये बैटल दोस्तों बहुत ही खास होने वाली है। नेक्स्ट है सदीरा समरा विक्रमा, मोइन अली ने दो इनिंग में एक बार, वोक्स ने दो इनिंग में एक बार, वहीं आदिल रशीद ने भी दो इनिंग में एक बार इनका विकेट लिया है। लेग ब्रेक बॉलर इनको काफी तंग करते हैं। छह इनिंग में तीन बार विकेट दे चुके हैं। वही ऑफ ब्रेक बॉलर ने भी दस इनिंग में चार बार इनका विकेट लिया है। नेक्स्ट है चरित असलंका, डेविड विली के सामने इनका बैटल काफी अच्छा नजर आता है। दो इनिंग में दो बार आउट कर चुके हैं और वही नौ बॉलों में जीरो रन बनाया है। तो दोस्तों ये बैटल काफी अच्छी देखने लायक हो सकती है। वही चाइना मैन बॉलर ने भी नौ इनिंग में चार बार इनका विकेट लिया है। नेक्स्ट है Dhananjaya de Silva, off break bowler के सामने काफी दिक्कत में नजर आते हैं। अट्ठाईस इनिंग में नौ बार अपना विकेट दे चुके हैं। बाकी इनका कुछ खास बैटल नजर नहीं आता है। नेक्स्ट है Chamika Karunaratne, left arm orthodox के सामने थोड़े दिक्कत में नजर आते हैं। नौ इनिंग में तीन बार विकेट दे चुके हैं। अगर वेलालगे की बात करें तो ऑर्थोडॉक्स बॉलर के सामने ये थोड़े फंसते नजर आते हैं। छह इनिंग में दो बार विकेट दे चुके हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों हमारे ट्रंप प्लेयर के बारे में। तो दोस्तों हमारे आज के मैच के ट्रंप प्लेयर होंगे जॉनी बेयरस्टो। तीन चार मैच निकल गए हैं। जॉनी बेयरस्टो का बल्ला उतना खास हमें चलते हुए बिल्कुल भी नजर नहीं आया है, पर दोस्तों मुझे लगता है कि आज के मैच में जॉनी बेयरस्टो बहुत ही खास होने वाले हैं और आज के मैच में दोस्तों कम से कम इनके बल्ले से अर्धशत की पारी देखने को जरूर मिलने वाली है। क्योंकि दोस्तों फॉर्म की वजह से इनको बहुत से लोगों ने अपनी टीम में बिल्कुल भी नहीं लिया होगा। तो जॉनी बेयरस्टो दोस्तों आज के मैच में काफी खास करने वाले हैं और दोस्तों आज के मैच में ये हमारे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम प्रेडिक्शन की बात करें तो सबसे पहले टॉस की बात करते हैं। तो आज का मैच का टॉस दोस्तों इंग्लैंड अपने नाम करेगी और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला कर सकती है। वहीं आज के मैच के प्रेडिक्शन की बात करें तो दोस्तों आज का मैच इंग्लैंड अपने नाम करने में कामयाब होने वाली है।
नेक्स्ट अगर हम कप्तान या उप कप्तान की बात करें तो सबसे पहले कॉमन स्मॉल लीग की बात करते हैं, कुशल मेंडिस और जो रूट। दोस्तों ये दोनों प्लेयर कॉमन कप्तान और उप कप्तान के लिए बहुत ही बेहतरीन विकल्प देते हैं। वहीं अगर ग्रैंड लीग की बात करें तो David Malan, Maheesh Theekshana, Chris Woakes और डेविड विली कप्तानी और उप कप्तानी का बहुत ही अच्छा ऑप्शन देते हैं। तो आप इनमें से अपनी टीम में कप्तान और उप कप्तान चुन सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ चलते हैं हमारी टीम की ओर। तो मैंने दोस्तों अपनी टीम में लिया Kusal Mendis, Jonny Bairstow, Joe Root, David Malan, Charith Asalanka, de Silva, David Willey, Karunaratne, Mark Wood, Chris Woakes और मधुशंका। अगर इंग्लैंड दोस्तों पहले बल्लेबाजी करती है तो विली की जगह आप ब्रुक्स को अपनी टीम में जरूर शामिल कर सकते हैं, या तो मोइन अली भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन देते हैं। वही हम अगर अपनी टीम के कप्तान और उप कप्तान की बात करें तो जो रूट हमारी टीम के कप्तान होंगे, वही मार्क वुड को हमने अपनी टीम का उप कप्तान बनाया है। आप दोस्तों इसमें चेंज करते हुए कुशल मेंडिस, डेविड मलान या डेविड विली को भी अपनी टीम का कप्तान या उप कप्तान चुन सकते हैं। मुझे लगता है दोस्तों आज के मैच में जॉनी बेयरस्टो कुछ खास करने वाले हैं, तो आप उनको कप्तान या उप कप्तान के रूप में चुन सकते हैं। तो ये थी हमारी टीम दोस्तों, उम्मीद है इस टीम से आपको अपनी टीम बनाने में काफी मदद मिलेगी। तो इसी के साथ हम आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद है यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। हम लौटेंगे अपनी नई वीडियो के साथ आपके अपने YouTube channel cricket Suchna में।